धर्मवीर विवेक सिंह जी ने एक प्रश्न पूछा है कि अगर सभी लोगों ने मांस का जो व्यवसाय है, dairy का व्यवसाय है, अंडा मछली का व्यवसाय है, अगर लोगों ने उसे छोड़ दिया तो लोग अपना जीवन यापन कैसे करेंगे, लोग अपना भरण पोषण कैसे करेंगे? ऐसे ही कुछ और प्रश्न अक्सर कई सारे लोग पूछते हैं कि अगर हमने मांस, दूध, dairy, अंडा इन सारी चीज़ों की डिमांड बंद कर दी तो इस उद्योग में काम करने वाले लोगों का क्या होगा, उनके रोजगार का क्या होगा, उनकी आजीविका का क्या होगा? तो सबसे पहली बात, अगर जैसे हम बात करते हैं, लोगों से अपील करते हैं कि भाई आप प्रकृति को, जानवरों को, अपने स्वास्थ्य को बचाने के लिए मांस, दूध, अंडा, मछली इनका इस्तेमाल बंद कर दीजिए। हम लोगों से, जो लोग इस उद्योग में काम कर रहे हैं, उनसे भी हम अपील करते हैं कि आप इनका उत्पादन बंद कर दीजिए। तो हम ये क्यों करते हैं? क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा है पर्यावरण का, हमारे स्वास्थ्य का और पशु पक्षियों का। दूसरा, अब जब हमने लोगों से अपील की तो क्या एकाएक पूरी दुनिया मांस, दूध, अंडा, मछली का उपभोग जो है वो बंद कर देगी? एकाएक तो कुछ भी नहीं होने वाला। बहुत सालों से हम लोग भी प्रयास कर रहे हैं और ये प्रयास अभी बहुत सालों तक चलता रहेगा। धीरे धीरे जो कंजम्पशन है वो भी कम हो रहा है। धीरे धीरे जो है आ, लोग इस व्यवसाय को छोड़ भी रहे हैं। सिर्फ हमारे कहने के कारण ही नहीं, उसके बहुत सारे कारण हैं इन व्यवसायों को छोड़ने के लोगों के। तो धीरे धीरे चेंज हो रहा है, एकाएक चेंज तो नहीं आने वाला। तो इसलिए जब चीज़ें धीरे धीरे होती हैं तो जो लोग एक इस व्यवसाय को छोड़ते हैं वो दूसरे व्यवसाय को अपनाते जाते हैं। ये जितने भी उद्योग हैं, मांस का हो, दूध का हो, अंडा, मछली, इन उद्योगों में आज ऐसे लोग काम नहीं कर रहे हैं ज़्यादातर जो पारंपरिक रूप से कई सदियों से, कई पीढ़ियों से यही काम करते आए हैं। आज ऐसा नहीं है। पहले के समय में ऐसा होता था कि लोग अपना वही काम करते थे जो पुश्तैनी रूप से उनके यहाँ पर कई पीढ़ियाँ करती आ रही हैं। लेकिन आज लोग स्वच्छंद रूप से अलग-अलग चीज़ें भी चुनते हैं अपनी आजीविका के लिए, पैसे कमाने के लिए। जिन लोगों के पास आ, आ, शिक्षा लेने का मौका होता है वो शिक्षा लेते हैं और वो अलग-अलग तरह की नौकरियां करते हैं। तो आज ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि इंसान मजबूर है वही काम करने के लिए। दूसरा, जो लोग इन उद्योगों में हैं, पहले हमको ये देखना होगा कि क्या ये व्यवसाय सच में उनके लिए फ़ायदेमंद है, क्या उनका जीवन बेहतर है, इन व्यवसायों से उनको अच्छी आय हो रही है, क्या अपने घर परिवार का वो अच्छे से खर्च उठा ले रहे हैं। तो आप अगर बात कीजिए मांस के उद्योग की, dairy के उद्योग की, मैं dairy से शुरुआत करता हूँ। बहुत सारे लोग दूध बेचते हैं।
क्या आप लोगों ने जो दूध वाले हैं, जो गाँव में दो चार आठ दस गाय भैंस रखते हैं, क्या आपने देखा उनका जीवन स्तर? क्या वो बड़ा अच्छा है? मैं आपको बताऊँ, जो लोग गाँव में dairy का बिजनेस करते हैं, दूध बेचते हैं, वो सही से अपना घर नहीं बनवा पाते हैं, अपने लिए सही से खाने का जुगाड़ नहीं कर पाते हैं, बच्चों की एजुकेशन सही से नहीं करवा पाते हैं, अपने घर में कोई बीमार होता है तो हेल्थ केयर पर सही से खर्च नहीं कर पाते हैं। उनका जीवन जो है बड़ा उपेक्षित है। तो ये जो उद्योग है ये उनका भला नहीं कर रहे हैं। दूसरा, ऐसे ही मांस का उद्योग आप ले लीजिए, उसमें जो काम करने वाले लोग हैं, चाहे वो मुर्गी पालने वाले और बकरी पालने वाले लोग हैं जो गाँव में हैं, उनका जीवन आप देख लीजिए, क्या वो आ, सच में आ, इतना उनके पास रुपए आ रहे हैं कि वो अपना सारा जो ज़रूरतें हैं, शिक्षा, स्वास्थ्य, भोजन, वो सब कुछ पूरी कर ले रहे हैं? नहीं। दूसरा, जो कसाई हैं, आप उनका जीवन देखिए, क्या उनका जीवन बड़ा अच्छा है? ना चाहते हुए भी एक जानवर को उनको तड़पा के मारना पड़ता है। उनके अंदर भी दिल है, उनको भी बुरा लगता है जब वो ऐसा करते हैं। हम बहुत से कसाईयों से बात करते हैं। दूसरा, नंगे हाथ नंगे पैर जानवरों के खून मवाद के बीच में पूरे जीवन रहना। हम एक जरा सा हमको खून खून छू जाए उंगली में तो हम लोग हाथ धुलेंगे चार बार, सैनिटाइज करेंगे। वो लोग उन पैथोजेंस के बीच में, उन शरीर के अंगों के बीच में पूरे जीवन रहते हैं। सोचिए उनकी क्या, इस कारण से अक्सर उनको कई सारी बीमारियां होती हैं और कसाई बहुत लंबा उम्र नहीं जी पाते हैं। इसके बाद उस खतरनाक स्थिति में रहने के बाद कई बार कसाईयों की जो मानसिक स्थिति है वो भी बहुत बुरी होती है, अक्सर वो डिप्रेशन का शिकार होते हैं। तो उनका जीवन जो है वो बड़ा दुखदाई है इन उद्योगों में। मछुआरों की स्थिति आप देख लीजिए, खासकर जो इनलैंड मछुआरे हैं, जो नदियों में तालाबों में मछली पकड़ते हैं, तालाबों में नदियों में मछलियां बची ही नहीं हैं। जो हमारा फ्रेश वाटर इकोसिस्टम है वो सबसे ज़्यादा डिग्रेडेड इकोसिस्टम है। हम लोगों ने अभी टेढ़ी नदी की यात्रा की, हम लोग तमाम जो वेटलैंड्स हैं उनकी हम लोग यात्रा करते रहते हैं, उनके बारे में हम लोग जाकर थोड़ी बहुत अपनी रिसर्च करते रहते हैं। तालाबों में नदियों में मछलियां बची ही नहीं हैं, कछुए बचे ही नहीं हैं। वो लोग, आप लोगों ने देखा होगा, तालाबों के किनारे नदियों के किनारे लोग मछली पकड़ने के लिए पूरे पूरे दिन बैठे रहते हैं। हम लोग पूछते हैं उनसे कितनी मछली मिली सुबह से शाम तक, बताते हैं आधा किलो, तीन सौ ग्राम। अब बताइए इतने में क्या उनका आजीविका चल पाएगा? इतने में क्या वो अपना पेट भी सही से भर पाएंगे? ये जो उद्योग हैं इनमें लोग एक्चुअली ट्रैप्ड हैं। ये उद्योग उन लोगों को फंसा के रखा हुआ है, वो लोग इससे निकलकर अलग जगह पर भी कई बार नहीं जा पाते हैं। और दूसरा, फिर उनका इन उद्योगों में स्वतः ही एक्सप्लॉयटेशन होता है।
अब बात करते हैं जो इंडस्ट्रियल तरीके से जो लोग ये काम कर रहे हैं, जैसे मछली पालन का अगर कोई इंडस्ट्रियल तरीके से कर रहा है, उसने एक तालाब खोदा, तालाब में उसने आ, मछली के बीज बच्चे जो हैं वो खरीद कर लाए, डाले, वहाँ पर चारा खिलाया उनको, इसके बाद उन्होंने मछली निकाल कर बेचा। तो पहली बात तो इसमें लाखों रुपए का इन्वेस्टमेंट है। अगर कोई मछली पालन में लाखों का इन्वेस्टमेंट कर रहा है तो ऐसे तमाम आ, काम हैं जिसमें उतना इन्वेस्टमेंट करके वो अच्छा मुनाफा प्राप्त कर सकता है। तो ज़रूरी नहीं है कि वो वही काम करे, उससे आ, मतलब उनकी आजीविका का, उनके भरण पोषण का कोई भी ऐसा संबंध नहीं है कि वो नहीं होगा तो वो चीज़ रुक जाएगी। ऐसे ही जो तमाम इंडस्ट्रियल तरीके से लोग dairy farming कर रहे हैं, इंडस्ट्रियल तरीके से बड़ी dairy बनाकर या इंडस्ट्रियल तरीके से बड़ा poultry फार्म बनाकर, ये सब कुछ जो लोग कर रहे हैं, वो लोग भी जो हैं वो काफ़ी लाखों रुपए का इन्वेस्टमेंट करते हैं इसमें। इसमें बहुत ज़्यादा रिस्क भी होता है, इसके बावजूद जो है ये बड़ा प्रॉफिटेबल इंडस्ट्री नहीं है। और दूसरा, इस चीज़ को करने के लिए वो मजबूर नहीं है, वो उतना इन्वेस्टमेंट करके, उतना एफर्ट करके, उतनी मेहनत करके और भी दूसरा कोई काम कर सकते हैं और उसमें अच्छा मुनाफा प्राप्त कर सकते हैं, अपना अच्छा जीवन जी सकते हैं। तो ये जो उद्योग है मांस, dairy, अंडा, मछली का, ये ऐसा नहीं है कि अगर लोग इसमें काम करना बंद कर देंगे, ये काम छोड़ देंगे तो वो भूखों मरने लगेंगे। सरकार आज लोगों को जैसे पाँच किलो राशन भी प्रति व्यक्ति हर महीने दे रही है, क्योंकि हमारे देश में अच्छा कृषि का उत्पादन होता है और उसको फिर वो लोगों तक पहुंचाती है, तो लोगों के पास, हर किसी के पास अनाज पहुंच रहा है, आजकल कोई भूखा नहीं है, और वो कोई दूसरा काम करके वो अपनी जो बाकी दूसरे खर्चे हैं उनको भी पूरा कर सकता है जितना वो इन उद्योगों में प्राप्त करता है। बहुत ज़्यादा वो दूसरे जगह पर भी नहीं पाएगा अगर कोई दूसरा मजदूरी करेगा या कुछ और करेगा, लेकिन ये उद्योग भी उसको बहुत ज़्यादा नहीं दे रहे हैं। तो इसलिए मांस, dairy, अंडा, मछली का जो उद्योग है ये उनके लिए प्रॉफिटेबल नहीं है। अब एक और बात है कि भाई करोड़ों लोग इन उद्योगों में काम कर रहे हैं भारत में, तो जब लोग धीरे धीरे इन उद्योगों को छोड़ेंगे तो दूसरा कौन सा काम चुनेंगे? क्योंकि आज बेरोजगारी का ज़माना है, अक्सर ये प्रश्न लोग करते हैं कि भाई बेरोजगारी का टाइम है, अब लोग मांस, दूध, अंडा, मछली उद्योग में लगे हुए हैं, वो इन उद्योगों को छोड़ेंगे तो कहाँ जाएंगे, कहाँ नौकरी मिलेगी उनको, कहाँ से वो अपनी आजीविका चलाएंगे? तो देखिए, एकाएक लोग पहली बात छोड़ने वाले नहीं हैं, धीरे धीरे लोग छोड़ेंगे। और लोग एक चीज़ की डिमांड जब बंद करते हैं तो वो दूसरी चीज़ की डिमांड शुरू कर देते हैं। अगर लोग पशु उत्पादों की डिमांड बंद करेंगे तो फिर वो ज़्यादा अनाज, दालें, फल और सब्जियां खाएंगे, मतलब पौधा आधारित भोजन की डिमांड बढ़ेगी। और इसका सीधा सीधा फ़ायदा जो है वो उन चीज़ों के उत्पादन करने वाले लोगों को मिलेगा। जैसे अभी आप देख लीजिए, इस समय जो लोग पौधा आधारित भोजन का उत्पादन करते हैं, किसान, उनका जो उत्पादन है उसको सही मूल्य नहीं मिल रहा है। क्यों? क्योंकि उनके उत्पादन को जो है प्रमुखता नहीं दी जा रही। अभी जैसे आप बात कीजिए गेहूं की, सब्सिडी इस पर जो एमएसपी जो देती है सरकार अठारह उन्नीस रुपए की, उसकी गारंटी देने को सरकार तैयार नहीं है। अभी जब किसान धरने पर बैठे थे तो आ, सरकार ने कहा कि भाई हम आपसे जो ख़रीदते हैं एमएसपी पर जो ये अनाज, हमसे कंपनियाँ उस रेट से ज़्यादा पर ख़रीदने को या उस रेट पर ही ख़रीदने को तैयार नहीं हैं। तो क्यों जो ये पौध आधारित भोजन का उत्पादन है, क्यों सरकार जो कंपनियाँ हैं वो उन पर अच्छा मूल्य देने को तैयार नहीं है? क्योंकि उनकी डिमांड जो है वो बहुत ज़्यादा नहीं है। अगर लोग पशु उत्पादों का इस्तेमाल बंद करेंगे, वो पौध आधारित भोजन अपनाएँगे, उनकी डिमांड बढ़ेगी, तो इन चीज़ों के लिए फिर वो किसानों को अच्छा पे करेंगे। क्योंकि जब डिमांड डिमांड बढ़ती है तो अपने आप ही उन चीज़ों का मूल्य बढ़ता है। उन उन चीज़ों की जो इच्छा है लोगों की, उन चीज़ों का जो महत्व है वो बढ़ जाता है। और इस कारण से अगर लोग पशु उत्पादों को छोड़कर पौध आधारित भोजन अपनाएँगे तो जो पौध आधारित चीज़ें हैं उनका अच्छा मूल्य किसानों को फिर वो देंगे, तो फिर क्या होगा, अचानक उनकी डिमांड बढ़ेगी, तो इन उद्योगों में फिर ज़्यादा लोग आएँगे, ये उद्योग लोगों के लिए ज़्यादा प्रॉफिटेबल हो जाएँगे। तो जो लोग धीरे धीरे जो पशु आधारित जो भोजन का उत्पादन कर रहे हैं, मांस, दूध, अंडा, मछली का, उसको जब वो उत्पादन बंद करेंगे तो वो पौध आधारित चीज़ों के उत्पादन में आ, अपना जो काम है वो शुरू करेंगे, उसको बढ़ाएँगे और दूसरे उद्योग हैं उनमें भी वो जा सकते हैं। तो अतीत में बहुत बार ऐसे चेंजेस हुए हैं और ये चेंजेस धीरे धीरे ही हुए हैं और जैसे जैसे किसी चीज़ की डिमांड चेंज होती है वैसे वैसे उस चीज़ का प्रोडक्शन भी चेंज हो जाता है, वैसे वैसे उस चीज़ की सप्लाई भी चेंज हो जाती है। तो जैसे जैसे लोग पशु उत्पादों की डिमांड कम करते जाएँगे, बंद करते जाएँगे, लोग अपना जो व्यवसाय है वो चेंज करते जाएँगे और दूसरे उनकी डिमांड की जगह पर जो दूसरा डिमांड शुरू होगा उस तरफ एक बड़ा मार्केट जो है वो खुलता जाएगा। तो ये मतलब सिंपल सा इकोनॉमिक्स का नियम है कि भाई डिमांड से ही सप्लाई होती है, सप्लाई के लिए प्रोडक्शन होता है। तो जैसे जैसे डिमांड चेंज होगी वैसे वैसे सप्लाई और प्रोडक्शन चेंज होगा। तो कोई भी इसमें बेरोजगार नहीं होगा। आ, बहुत सारी चीज़ें हैं करने को, लोग बहुत कुछ कर सकते हैं।